इस सीरीज का सबसे पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा जीव अस्थि पंजर समूह से संबंधित नहीं है? तो पहला ऑप्शन है मछली, पक्षी, मेंढक, स्टारफिश। तो इसका सही आंसर होगा स्टारफिश। नेक्स्ट, जीवों में कौन सा वर्ग विशेष रूप से स्थलीय जीवन के लिए अनुकूलित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सरीसृप। नेक्स्ट, मछलियों में श्वसन किसके माध्यम से होता है? फेफड़ा के माध्यम से, गिल्स के माध्यम से, स्किन के माध्यम से या क्लोएका के माध्यम से? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? गिल्स के माध्यम से। ठीक है, नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा जीव स्तनधारी नहीं है? तो पहला ऑप्शन है बाघ, चमगादड़, मगरमच्छ, मानव। तो बोला है स्तनधारी नहीं है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा मगरमच्छ। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा जंतु अंडे नहीं देता है? तो ऑप्शन हो जाएगा कछुआ, मुर्गी, गाय, छिपकली। तो इसका सही आंसर हो जाएगा गाय। नेक्स्ट है, पक्षियों में श्वसन किसके माध्यम से होता है? तो पक्षियों में श्वसन जो है वो होता है फेफड़े के माध्यम से। नेक्स्ट है, पृथ्वी पर सबसे बड़े स्थलीय स्तनपायी कौन सा है? तो सबसे बड़े स्तनपायी जो है वो है हाथी। नेक्स्ट है, कौन सा जीव उभयचर वर्ग से संबंधित है? उभयचर मतलब जो पानी में भी रह सकता है और स्थल में भी रह सकता है, तो ऐसे जीव है मेंढक। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा जीव स्तनधारी है? तो शार्क, पेंगुइन, वेल, कछुआ। तो इसका सही आंसर है वेल मछली, वेल। नेक्स्ट है, स्टारफिश किस समूह से संबंधित है? तो ऑप्शन है एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा, एकाइनोडर्मेटा और मोलस्का। तो इसका सही आंसर है एकाइनोडर्मेटा। नेक्स्ट, कौन सा जानवर सरीसृप वर्ग का सदस्य है? तो सरीसृप वर्ग का सदस्य होगा मगरमच्छ। नेक्स्ट है, मोलस्का संघ के उदाहरण क्या है? तो मोलस्का संघ का उदाहरण है घोंघा। नेक्स्ट है, मछलियों में रक्त संचार प्रणाली कैसी होती है? तो मछलियों में रक्त संचारण प्रणाली बंद होती है। नेक्स्ट है, उभयचरों में कौन सा अंग श्वसन का प्रमुख साधन होता है? तो उभयचरों में फेफड़ा और त्वचा दोनों होता है। नेक्स्ट है, कौन सा जीव मल्टीसेलुलर नहीं है?
तो fungus, virus, protozoa and bacteria. तो इसका सही आंसर है वायरस। वायरस में कोई सेल नहीं होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कशेरुकी जीव है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मछली। नेक्स्ट है, स्तनधारियों की कौन सी विशेषता होती है? ठंडे खून वाले, अंडे देने वाले, दूध देने वाले, श्वसन गिल्स द्वारा। तो इसका सही आंसर है दूध देने वाले। नेक्स्ट है, अर्थ्रोपोडा संघ के उदाहरण कौन है? अर्थ्रोपोडा संघ के उदाहरण है केकड़ा। नेक्स्ट है, कौन सा समूह अंतः कंकाल से संबंधित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा एकाइनोडर्मेटा। नेक्स्ट है, कौन सा जीव अपने जीवन चक्र में मेटामॉर्फोसिस से नहीं गुजरता है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? मछली। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा जीव अस्थि विहीन होता है? शार्क, मछली, स्टारफिश और हाथी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा स्टारफिश। नेक्स्ट है, सरीसृपों की त्वचा कैसी होती है? पतली और नम, मोटी और शुष्क, चमकदार, मुलायम और नम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मोटी और शुष्क। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा जीव पानी में अंडे नहीं देता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कछुआ। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा जीव ठंडे खून वाला होता है? कुत्ता, शेर, छिपकली, हाथी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा छिपकली। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ग पूरी तरह से जल में निवास करता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मछली। नेक्स्ट है, स्तनधारी जीवों में कौन सा अंग श्वसन का मुख्य साधन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा फेफड़ा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा जंतु स्थलीय है? यानी मछली, व्हेल, मेंढक, गिलहरी। इसका ही आंसर है गिलहरी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा जंतु एनेलिडा संघ का सदस्य है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पृथ्वी केचुआ। नेक्स्ट, पक्षियों में उड़ान के लिए कौन सा अंग विशेष रूप से विकसित होते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पंख। इस सीरीज का ये लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जीव सबसे बड़ा स्तनपायी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ब्लू व्हेल। इस सीरीज का ये लास्ट क्वेश्चन था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।